हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Xmartstudy में। फ्रेंड्स, railway एनटीपीसी भर्ती 2019 की आ चुकी है और उसका आवेदन प्रक्रिया जो है 1 मार्च से शुरू हो चुका है। तो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में आप लोगों का कमेंट था कि पिछले साल प्रीवियस ईयर्स में एनटीपीसी का कट ऑफ क्या रहा था जो हर एक जोन में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में railway एनटीपीसी की हर एक जोन के कट ऑफ के बारे में बताएंगे, प्रीवियस ईयर्स की पिछले बार कितना क्या कट ऑफ रहा था किस जोन में। तो फ्रेंड्स, पूरा वीडियो को देखिएगा और आपको ये भी बताएंगे कि सेफ स्कोर क्या रहेगा इस बार। तो कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट हम आपको करते रहते हैं। कोई भी न्यूज या नोटिस आती है तो सबसे पहले वीडियो लेके आते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं कट ऑफ को। तो फ्रेंड्स, यहाँ ध्यान दीजिएगा कि RRB NTPC 2016 का ये ऑफिशियल कट ऑफ है स्टेज वन का, यानी आपका जो सीबीटी वन का पेपर होगा आप उसके साथ कंपेयर इसको कर सकते हैं। देखिए, हर एक जोन का कट ऑफ आपको बताने वाले हैं। 21 जोन जो है आपके 21 जोनों का कट ऑफ यहाँ पे बता रहे हैं, ऑफिशियल कट ऑफ है फ्रेंड्स ये। तो देखिए, सबसे पहले तो देख लीजिए आरआरबी इलाहाबाद, आरआरबी इलाहाबाद का कट ऑफ 2016 में क्या रहा था जनरल कैटेगरी का। देखिए, जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था आरआरबी इलाहाबाद में 77.49 और ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का रहा था 70.47 और एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ रहा था 2016 में वो 62.85 और यहाँ एसटी कैटेगरी का कट ऑफ रहा था 47.02। ठीक है, ये फ्रेंड्स हो गया आरआरबी इलाहाबाद का। अब देखते हैं आरआरबी मुंबई का। तो देखिए, आरआरबी मुंबई का यहाँ पे कट ऑफ क्या रहा था 2016 में। तो फ्रेंड्स, जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था 77.05, ओबीसी कैटेगरी का रहा था 70.21, एससी कैटेगरी का रहा था 63.6 और एसटी कैटेगरी का रहा था 54.95। अब देख लेते हैं फ्रेंड्स आरआरबी सिकंदराबाद का कट ऑफ 2016 में क्या रहा था। ये कट ऑफ देख लीजिए फ्रेंड्स, उसके बाद आप लोग डिसाइड कर लीजिएगा कि किस जोन से आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हो, कहाँ पे जो है आप लोग अपने आप को सेफ मानोगे। तो देखिए, आरआरबी सिकंदराबाद का कट ऑफ देख लेते हैं। तो 2016 में फ्रेंड्स जनरल कैटेगरी का कट ऑफ गया था आरआरबी सिकंदराबाद में 77.72, ओबीसी कैटेगरी का 72.87, एससी कैटेगरी का 63.73 और एसटी कैटेगरी का 59.13। ठीक है फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं आरआरबी कोलकाता का। तो देखिए, आरआरबी कोलकाता का RRB NTPC 2016 का कट ऑफ क्या रहा था स्टेज वन के लिए।
यहाँ पे जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था seven nine point zero five, लगभग 80 के बराबर, बहुत ही हाई है फ्रेंड्स यहाँ पे। और देखिए ओबीसी कैटेगरी का क्या रहा था 71.53 और एससी कैटेगरी का 67.07 और एसटी कैटेगरी का 52.92। अब देख लेते हैं आरआरबी अहमदाबाद। तो देखिए आरआरबी अहमदाबाद का कट ऑफ क्या रहा था, जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था यहाँ फ्रेंड 72.86, ओबीसी का 64.91, एससी कैटेगरी का 57.23 और एसटी कैटेगरी का फोर्टी, 48.1। अब देख लेते हैं आरआरबी भोपाल। तो देखिए आरआरबी भोपाल का क्या कट ऑफ रहा था 2016 में। तो फ्रेंड्स आरआरबी भोपाल का जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था 72.9, ओबीसी का रहा था 66.39 और एससी का रहा था 58.61 और एसटी कैटेगरी का 51.16। अब देख लेते हैं आरआरबी अजमेर का। तो देखिए आरआरबी अजमेर का क्या कट ऑफ था, जनरल कैटेगरी का यहाँ कट ऑफ रहा था 77.39, ओबीसी का 70.93, एससी का 62.13 और एसटी कैटेगरी का 59.74। अब देख लेते हैं आरआरबी चेन्नई का कट ऑफ क्या रहा था यहाँ पे। तो फ्रेंड्स देखिए आरआरबी चेन्नई का कट ऑफ जनरल कैटेगरी का रहा था 72.14, ओबीसी का 69.11, एससी का 57.67 और एसटी का 46.84। अब देख लेते हैं आरआरबी भुवनेश्वर का। तो देखिए आरआरबी भुवनेश्वर का कट ऑफ 2016 में क्या रहा था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था six seventy one point nine one, OBC का sixty five point seven six, SC category का 53.09 और एसटी कैटेगरी का 48.79। अब देख लेते हैं आरआरबी पटना का कट ऑफ क्या रहा था। तो फ्रेंड्स देखिए आरआरबी पटना का 2016 में क्या कट ऑफ रहा था, यहाँ पे बाकी जोनों से थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड्स ये वैकेंसी और कितने एप्लीकांट्स होते हैं उस पर डिपेंड करता है कि किस जोन में कितना वैकेंसी है और कितने बच्चों ने फॉर्म फिल करा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बच्चे बैठते भी हैं, एग्ज़ाम भी देते हैं और उसके आधार पे कट ऑफ भी बनता है। क्योंकि जहाँ पे जितनी जितनी ज़्यादा वैकेंसी होगी, जाहिर सी बात है वहाँ पे सबसे ज़्यादा बच्चे फॉर्म भी फिल करेंगे और वहाँ का कट ऑफ देखिए जहाँ पे ज़्यादा वैकेंसी रहता है और जहाँ पे जो है ज़्यादा बच्चे फॉर्म फिल करते हैं वहाँ का कट ऑफ कभी-कभी बहुत ज़्यादा भी रहता है और कभी-कभी बहुत कम भी रहता है। तो फ्रेंड्स ये तो आने वाली बात है, वो बाद में बताएंगे, अभी देख लेते हैं फिलहाल प्रीवियस ईयर्स में जो भी रहा था। देखिए आरआरबी पटना का देख लेते हैं।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था 63.03, ओबीसी का 53.57, एससी का 38.55 और एसटी का 26.69। अब देख लेते हैं आरआरबी बेंगलोर का। तो देखिए बेंगलोर का कट ऑफ क्या रहा था, जनरल कैटेगरी का रहा था 64.97, ओबीसी का 57.28, एससी कैटेगरी का 30.1 और एसटी का 29। आरआरबी रांची का कट ऑफ क्या रहा था, तो रांची में फ्रेंड्स जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था 63.75, ओबीसी का 57.29, एससी का 45.48 और एसटी का 48.58। अब आरआरबी तिरुवनंतपुरम का देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 2016 का कट ऑफ क्या था, तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी का कट ऑफ था 79.75, ओबीसी कैटेगरी का 75.1, एससी कैटेगरी का 56.17 और एसटी कैटेगरी का 36.45। और आरआरबी मुजफ्फरपुर का क्या कट ऑफ था, तो देखिए जनरल कैटेगरी का यहाँ पे कट ऑफ था 57.97 और ओबीसी का 45.57, एससी का 30.06 और एसटी का 25। अब देख लेते हैं आरआरबी गुवाहाटी में। तो देखिए आरआरबी गुवाहाटी में 2016 में क्या कट ऑफ था, यहाँ पे जनरल कैटेगरी का कट ऑफ था फ्रेंड्स 2016 में 66.44, ओबीसी का 57.11, एससी का 52.53 और एसटी का 52.91। आरआरबी चंडीगढ़ का कट ऑफ क्या रहा था, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कट ऑफ रहा था, क्योंकि हमेशा चंडीगढ़ का कट ऑफ हाई ही रहता है, चाहे वो आरआरबी ग्रुप डी का एग्जाम हो, एएलपी टेक्नीशियन का हो, चाहे वो RRB NTPC का हो। तो देखिए आरआरबी चंडीगढ़ का कट ऑफ क्या था, जनरल कैटेगरी का कट ऑफ था 82.27 और ओबीसी का 71.47 और एससी का 71.87 और एसटी का 46.71। और आरआरबी बिलासपुर का कट ऑफ क्या था, यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था 2016 में 68.79, ओबीसी का 60.7, एससी का 51.49 और एसटी का 50.7। और आरआरबी गोरखपुर का देख लेते हैं। तो देखिए गोरखपुर का जनरल कैटेगरी का कट ऑफ था 2016 में seventy, seventy seven point four three, OBC का 69.01, एससी का 56.63 और एसटी कैटेगरी का 47.67। आरआरबी सिलीगुड़ी का देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए आरआरबी सिलीगुड़ी का 2016 का कट ऑफ क्या था, जनरल कैटेगरी का कट ऑफ था यहाँ पे 67.52, ओबीसी का 56.26, एससी का 54.31, एसटी का 45.9।
और देखिए आरआरबी मालदा का, तो फ्रेंड्स आरआरबी मालदा का मा, मालदा का देख लीजिए यहाँ पे जनरल कैटेगरी का कट ऑफ रहा था 61.87, ओबीसी का 48.42, एससी का 43.11 और एसटी का 31.89। और आरआरबी जम्मू का देख लेते हैं फ्रेंड्स, अंतिम ये बच गया है। तो देखिए जनरल कैटेगरी का कट ऑफ यहाँ पे रहा था 68.72 और ओबीसी का 50.88 और एससी की बात करें तो देखिए एससी का कट ऑफ जम्मू में क्या रहा था 52.27 और एसटी का 38.05। तो फ्रेंड्स ये मैंने 21 कुल 21 जोन के कट ऑफ के बारे में आपको बता दिया कि 2016 में आरआरबी एनटीपीसी का कट ऑफ फर्स्ट स्टेज के लिए यानी फर्स्ट सीबीटी का कट ऑफ क्या रहा था। उस टाइम सीबीटी टेस्ट नहीं होता था फ्रेंड्स, लेकिन अभी जो है सीबीटी टेस्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे कट ऑफ जो है आपका 2000 ये 2016 में आपका सारे जोन का मैंने बता दिया कि इतना कट ऑफ था। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको किस जोन में अप्लाई करना है। आप अच्छे से देख लीजिए कि कितनी वैकेंसी है, कहाँ कितने बच्चे फॉर्म फिल कर रहे हैं। थोड़ा दिन रुक जाइए, पाँच दिन दस दिन के बाद फॉर्म फिल कीजिए और अच्छे से सोच समझ के करिएगा, क्योंकि एक ही आरआरबी से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। यहाँ पे ये बात हमेशा अपने माइंड में रखिएगा कि एक ही आरआरबी से करना है तो ध्यानपूर्वक शांति से आप अपना फॉर्म फिल करिएगा। मैं आपको step by step form fill करके भी दिखाऊंगा, आप लोग हमारे साथ बने रहना। आपको ये भी बताएंगे कि पोस्ट वाइज स्टेशन मास्टर का क्या कट ऑफ रहा था, टिकट कलेक्टर का क्या कट ऑफ रहा था, ये गुड्स गार्ड का क्या कट ऑफ रहा था, ये भी आपको दिखाएंगे अगली वीडियो में। एक ही वीडियो में सब कुछ नहीं बता सकते फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाती है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और साथ ही वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दीजिएगा। साथ ही अगर चैनल में नए आए थे, पहली बार विजिट कर रहे थे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।